Welcome to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे Green Hydrogen के बारे में। काफ़ी सारे रिटेल निवेशक हैं जिन्हें जिन्होंने नई नई ट्रेडिंग करना चालू करी है अभी। मैं उनको बता देना चाहता हूं कि Green Hydrogen की आपने काफ़ी सारी वीडियोस देखी भी होंगी यूट्यूब पे, लेकिन इसके बाद भी अगर आपको Green Hydrogen के बारे में कुछ जानकारी रह गई है जिसको बारे में आप समझना चाहते हैं तो मैं इस video के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और आप रिटेल निवेशक जो कि शेयर बाज़ार से रिलेटेड ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, इंट्राडे वगैरह भी करते हैं, तो आपको काफ़ी सारी जानकारी होना ज़रूरी कौन सी कंपनी किस फील्ड में क्या काम कर रही है, जिससे आप अपडेटेड रहें और अगर किसी शेयर में आप निवेश करते हैं तो उसमें आपको प्रॉफिट मिले, ना कि आपको लॉस। तो आपको पूरी जानकारी होना चाहिए कि Green Hydrogen होता क्या है। चलिए हम video को आगे बढ़ाते हैं, समझते हैं Green Hydrogen होता क्या है। Green Hydrogen को महंगे Petrol और डीजल के सबसे अच्छे ऑप्शन के तौर पे देखा जा रहा है। जानकारों के मुताबिक Green Hydrogen Petrol और डीजल की तुलना में काफ़ी सस्ता होगा। साल 2030 तक कारों के अलावा बड़ी-बड़ी गाड़ियों को भी इससे चलाया जा सकेगा। अभी देश दुनिया में सबसे ज़्यादा चर्चा Green Hydrogen की है। एक घोषणा के बाद कई कंपनियों ने Green Hydrogen बनाने और इसे यूज़ करने की तैयारी शुरू कर दी है। इन कंपनियों में रिलायंस, टाटा और अडानी के नाम बिल्कुल शामिल हैं। यहाँ तक कि गवर्नमेंट कंपनी इंडियन ऑयल और एनटीपीसी ने Green Hydrogen इस्तेमाल करने का वादा तक कर चुके हैं। हालांकि आम पब्लिक अभी तक Green Hydrogen को ठीक-ठाक नहीं समझ पाई है। उसे ये समझ में नहीं आ रहा कि Green Hydrogen किस हरी ऊर्जा का नाम है और ये जो एनर्जी है ये गैस के रूप में कैसे काम करेगी, या इससे भी इसे भी मतलब तेल की तरह गाड़ियों में भरा जाएगा जैसे हम गाड़ियों में Petrol भरते हैं। आम जनों के नज़रिए से हम यहाँ Green Hydrogen को समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर एक्चुअल में ये है क्या, इससे देश के कारों और ट्रेनों में कब तक दौड़ सकेंगी। प्रधानमंत्री ने 26 ऑफ जैन 2022 को एक स्पीच में Green Hydrogen का जिक्र किया था कि भारत को इसे दुनिया का हब बनाने का लक्ष्य रखेंगे। प्रधानमंत्री के मुताबिक आने वाले समय में भारत को Green Hydrogen import के क्षेत्र में नंबर वन बनाना है, जिसके लिए सरकार तैयारी कर रही है। माना जा रहा है कि आने वाले समय में Green Hydrogen Petrol डीजल के मुकाबले सबसे सेफ और ऊर्जा का एक स्रोत बनेगा, जिसमें ऑलमोस्ट पॉल्यूशन ना के बराबर होगा, उसका निर्माण भी बेहद आसान होगा। 2030 तक जो बड़ी गाड़ियां हैं जैसे रेल रेल हो गई, कुछ बड़े डंपर्स हो गए।
और एयर एयरलाइंस हो गई, तो और जो अंडर वाटर जो सबमरीन्स होती हैं उनमें hydrogen के यूज़ करने का जो काम है अभी तक चालू है, उस पर रिसर्च बाकी 2030 तक तीस तक पूरी हो जाएगी। साल 2030 तक इसमें ट्रेन भी शामिल हो सकती है। एनर्जी एनालिस्ट के मुताबिक hydrogen पर अभी एक साथ कई रिसर्च चल रही हैं। साल 2024 तक भारत सरकार ने hydrogen रिसर्च पर लगभग 800 करोड़ रुपए ऑलरेडी खर्च कर चुकी है और उसके पे बेहतर प्लान भी बनाया जा चुका है। इसकी शुरुआत भी हो चुकी है और दिल्ली में 50 बसें सीएनजी के साथ hydrogen मिक्स करके चल रही हैं। दो तरीके से बनती है hydrogen गैस। भारत में फ़िलहाल hydrogen फ्यूल तैयार करने के लिए दो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है। फर्स्ट जो टेक्नोलॉजी है इसमें पानी के इलेक्ट्रोलिसिस से hydrogen गैस पैदा की जाती है, जिसमें पानी से hydrogen को अलग किया जाता है। जो सेकेंड टेक्नोलॉजी में नेचुरल गैस से hydrogen और कार्बन को तोड़कर अलग किया जाता है, इसमें hydrogen को ले लेते हैं और बचे कार्बन को इस्तेमाल हम ऑटो, इलेक्ट्रॉनिक्स और एरोस्पेस सेक्टर में कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम इन फरवरी 2021 में बजट में hydrogen मिशन का अनाउंसमेंट भी किया जा चुका था। इंडियन ऑयल और कई बड़ी बड़ी कंपनियां इस मिशन में ऑलरेडी इन्वेस्ट करने के लिए ऐलान कर चुकी हैं। आइए हम जानते हैं कि कौन सी गवर्नमेंट कंपनियां हैं जो hydrogen प्रोड्यूस करने वाली हैं। सबसे पहले है, पहली है भारत पेट्रोलियम, जिसकी शेयर प्राइस अभी है three sixty rupees point ten पैसा। इंडियन ऑयल की शेयर प्राइस है one hundred and eighteen point eight five, O N G C की शेयर प्राइस है one seventy five point five zero, N T P C की शेयर प्राइस है one thirty four point three nine five. कौन सी Private Sector लेंडिंग बैंक है जो Private Sectors हैं जिसमें hydrogen गैस बनाना है? टाटा, अडानी और रिलायंस, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। इसके लिए गाड़ियों में लगेंगे फ्यूल सेल, जिसको हम बैटरी भी मान सकते हैं, जिसमें कैथोड और एनोड नाम के इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। इन इलेक्ट्रोड के माध्यम से केमिकल रिएक्शन निकलता है, उसी से एनर्जी पैदा की जाती है। दरअसल फ्यूल सेल ही green hydrogen की खपत करेंगे। फ्यूल सेल को ही मैंने जैसे आपको बताया कि फ्यूल सेल को अगर हम बैटरी मान लेते हैं तो फ्यूल सेल ही green hydrogen की खपत करेंगे और एनर्जी देंगे। अंत में जो अवशेष के रूप में पानी बचेगा, इसमें धुआं निकलने की गुंजाइश बिल्कुल टोटल निल हो जाएगी। Green hydrogen को पैदा करने के लिए natural gas, molecular energy, biomass, solar और विंड एनर्जी का इस्तेमाल किया जाएगा। इस ऊर्जा को कार और बड़ी गाड़ियों में लगा सकते हैं, घरों में भी बिजली के रूप में इसका इस्तेमाल हो सकेगा। होप आपको ये video पसंद आया होगा। बाकी इनके जो मैंने आपको शेयर इसमें मैंने डिस्कस किए उसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट video में ज़रूर बताऊंगा कि इसमें और क्या हो सकते हैं। एट द एंड मैं आपको कल के लिए टेन दो पिक्स दे देता हूँ।
अगर आपको कल के लिए ट्रेडिंग करना है तो मैं आपको दो पिक्स दे देता हूँ। एक एस बी आई बैंक है, जिसमें अगर एस बी आई बैंक में अगर आपको कल इंटरडे ट्रेड करना है तो एस बी आई बैंक अगर 494 के ऊपर जाता है तो आपका नेक्स्ट टारगेट होगा 501, 503। और सेकंड है S K F India, S K F India, इसमें अगर आपको ट्रेड करना है कल इंटरडे तो 3394 रुपीज़ का जैसे ये ब्रेक कर सक करेगा तो इसके बाद आपका नेक्स्ट टारगेट होगा 3451 और इसके बाद ये ऊपर जा सकता है 3521। ये दो पिक्स हैं, कल के लिए आप इसमें इंटरडे ट्रेड ले सकते हैं बाई साइड के लिए। होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप वेट करिए, मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो बना रहा हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा वो वीडियो देखने में। Thank you so much.